कि इस मंत्र को अगर आप लोग मेरे पास आके यहां बैटके थोड़ा देख करोगे तो में समझते हो जादा अच्छा है इसका अलाबा आप देखिए सब में मंत्र मैंने लिख दिया है विजक्षर कहां कैसा जाप करना है और इस अबस्ता में मंत्र उत्पन हो रहा है इसके सब्सक्राइबाद कौन है स्रीज में आपको करके दिया है यह जो सरशक्षरी मंत्रा है गुरु का हम नहीं करेंगे जब इदर आओगे हां सा का ला बा रा यू हम चम यह नहीं हम सामने बैट होगे तो हम आपको बताएंगे स्वर कहां से आएंगे सम मंत्र का है और बाकी सरवा चक्रों में देकिए एक एक मंत्र है ना चक्रों कुछ बीष मांधर में आया मैं इक यह तर न मया तब उस चब्द को जाब करना चाहिए तो अभी मैने असलिति से लगाा है नि तो बुलना चीजή सरा बा का हर एक चक्र में बिच आक्षा है अपना नोट किया होगा अपरत्यक चक्र का अपना विज नोट किया होगा. प्रत्यक चक्र का अपना विज हो क्लास काल से थि जरू कराएंगे, काल से आज हम लोग थोड़ा सा हूँ प्रानायम के बारे में जो कल हम लोगोंने जो लेम युग किया था, उचाहिसे किया था, तो उससे आप लोगों को बाद में भी कुछ कश्ट हुआ होगा कि ने, यह भी हम जानना चाहते हैं, क्योंकि उचाहिसे जो हम साधना करते हैं, तो बहुत देर ताक, कही गंटा, दस- कि बने चाहिसे, कल, काल जो हम लोगोंने जो साधना किये थे, उसमें आप लोग कितना देर तक आप लोगो रहें, दिखिए, यह इसका मुलाधार चक्र है, उसका लम भी जाए, जब हम लोग मुलाधार में प्रविश्च करें हैं, काल से कराएंगे, क्लास, हम लोग जो मुलाधार में प्रविश्च करेंगे, यहां पर हम बैटके कुछ देर लम भीज का जाप करेंगे, ऐसा प्रतिक चक्र का अपना-पना दिजक्षर है, देखिए, यह सौधिस्टन, सौधिस्टन में यह देखिए, बंबी जब मंत्र लेखा हुआ है, जब मतलब हम लोग जब यहां पहुचेंगे, यहां इस मंत्र को जाप करेंगे, इसलिए इन चार्टों में से आप लोगो को, बीजक्षर को सब को अपने सामने रखो, उसमें जब रखोगे तो आप लोगो कभी याद भी नहीं आ सकता है, इसलिए उसको कुछ करके आपने पास भी द चक्र में जो बराबरा है, एदम दिखाएने ज़ता ना ठीक से, इसलिए मैं दुबार नीचे लिख दिया, देखें, तक तक इसमें यह मनिपूर है, देखें, मनिपूर का रम, रम अगनी भीज होता है, देखें, रम भीज आईगी, और इसमें बीच में भी पूरा बना इसमें अधमों की टंगिलर है, इसमें दुसरा टंगिलर है, जो मैं कहती रहे तुझे, तुझे रुणावा आत्मा का है, तिन है, तो इसमें सब बैठके जब यहाँ जाब करेंगे, तो यहाँ हम लोगों को कौन दिखाए देगा, जब जाब करने सब को परकाल से, हम जब यम, यह अनहाच चक्र का यम है, यम बीजा है इनका, और यह सुभी शुद्धा का है, यह हम, यहाँ से कठीनाई शुरू होता है, हम बीजा है, वत्ते बीज को आप देख लिजे ना, और बीज को देख के, अपने सामने कागज में नोट करके रखो, इसका लगाँ ब देखने को मिलेगा, उससाब करना है, और आज्या चक्र में ओंकार होता है, जहां से गुरू का हम सुभी लना करते हैं, गुरू से हम मिलते हैं, यहाँ भगवान शुरू जो है, अर्धनारिश्यक की रूप में गहते हैं, इनका ओम बीजा है, जाप मंत्र ओम बीजा है, हम शम देखिए, हम शम और ओम इस तरह दकिए ओम है, तो हम अग्या से गुरू का गिरे में पहुझ जाते हैं, यह देखिए, सहर सार, सहर सार में इतना अक्षर है, हम लोग एक के बादेजा है ना, ऐसा भी कर सकते हैं, यह लंबा मंत्र होता है, जब हम लोग यह जब भार इस मंत्रों को जाप करेंगे देखिए जब बवन बोल रहे थे यह सा हम बोलेंगे इसको हा हा शा खा फेम हा शा चम यह जो मंत्र है बा मा मा ला बा रा यू हा यह बडिए ग्या क्ने फैं किunter है रहे हल यह जब करेंगे माा रा को अधरी कि आसे कि अ भार यूं के हरा यह आखिर में इससे कोई बड़ा मंत्र नहीं है सकल चीज का साकल चीज का प्राप्ति का होता है जितना संकसार में संपूर्ण आता है जितना भी है यह सब इसी मंत्र में है और सर्वसिद्धी मंत्र गुरू का मंत्र होता है गुरू का मंत्र सर्वसिद्धी देता है संकसार में ऐसा कोई विद्या नहीं है जिसको जाप करने से नहीं मिलता है भेंकर से भेंकर भी पत्ति आप लोगों पर आते हैं, आप आग बंद करके आग्या से उपर जाईए इस जगा पे, जहां से सरश्रा शुरू होता, मन को वहां रखके, आग बंद करके, जैसा भी आपको पर संकट है, आप सरश्र के नीचे, हाथ जोर के बैठे आपने को समझ करिए और गुरू का निकटे प्रातना करिए, जो आपको कष्ट है, हमें इस कष्टे उतार करिए, दिखिए कि क्या सुंदर, कितना मेरे के लिए सब कुछ ठीक हो जाता है, एक बार गुरू महाराज कहते हैं, आदमी रोज नहीं मरता है, एक बार मरता है, सचमुष जिस द पर किसी काम के लिए हम इश्वर सजा देता है, कभी किसी काम के लिए, हम लोगों को दोड़ा कोई गलत काम होता है, तो तब कुछ समय उसको सजा को भूगने देते हैं, गुरू मारा स्वाइल कहते थे, कि अगर नहीं भूगने देंगे तो उसरफ है, जादा कर्ष्ट मिल इसलिए हम थोरा कर्ष्टे के तुमको निकाल ले जाएंगे, तुमको मतलब सबसंक्सार को, तो गुरू जब हमको दन देता है, कान मोल देता है, मुर्गा बना के बटा देंगे, दस मिनिट के लिए फिर बैटा के फिर प्यार करते हैं, लेकिन देवता है, जो मुर्गी ब चमा कर देता है, मुर्गी बनाने के बाद भी चमा कर देता है, तो कोई भी भेंकर, दोस्तों होता हम से, या हम लोग कुछ गल्ती कर लेते हैं, जो गुरू सजा भी देते हैं, और गुरू हमें मुक्त भी कर देते हैं, लेकिन देवता नहीं करते हैं, देवता का बास तु जो हमने आपको कुछ दिया हो, हमारा वैदिक चाठ जो दिया है, ये धुल्लब चाठ है, नारी उगरा, तो फिर भी ये जो चाठ है, इसमें इन चाठों को, अब अच्छी तरह से, इन शक्तियों को इस सब आप अध्यान करें, अच्छी तरह से नया, जो आज आप लोगों क कुछ चार्ट मेरें, इनको खुब अचीतर से अध्यान करिएगा, इसमें कहां कहां, कौन-कौन समंत्र, कैसे लिखा है, उनको जानो, तो तभी तो आपको साधना में आपको काम कराएंगे, ने तो ने करा आपाएंगे साधना, अभी तो खाली हम करवा रहें अपने संग, ल जानना जरूरी है, बाकी जो अभी छे साथ अपको नहां चार्ट दिया है, इनको एक-एक परना, जानना है, उनकी शक्तिया कौन है, तीन वहां नारिया कौन से हैं, और भापत ड्राजा नारियों वें से जिदे तीन नारिया, इनका करम क्याएं, सब कुछ उसमें आपको म जानना और पैचानना कैसे कैसे के नारिया है कैसे कर नहीं है तो हम लोग जब वहां से बुझ रहेंगे जाना तो पड़ेगा अभी तो हम लोग सिधा जाने रहें से निकलते हैं सिधा सिधा निकलते हैं यह ऐसे तो नहीं है आस्ता आस्ते हम लोगों को भूमना हुआ रास्त बैटा है, उनका काम क्या है, फंशन क्या है, इस सब हम लोगो जानना बहुत जुरूरी है, चार्ट बेजने के मतलब आपको मेल रहे के नहीं, जब आपको समय मिले, उनको पढ़ना शुरू करो, पढ़ते पढ़ते फिर आप लोगों को हम बताएंगे कैसा करके, इसके बाद कभी एक समय है, हम लोगो उतोरा, यह भी मारी कतम होचा, हम लोगो एक साथ बैटना जुरूरी है, अब हम लोगो एक सादना का उस जगह पर जा रहे हैं, जहां गुरू का संविध्ध वो जुरूरी है, जैसे नियोक नवजात शिशु होता है, जब बच्चे जन्नम लेता है, उसको जुरूरी अपने माँ चाहिए होता है, ऐसे सादक नवजात होता है, जब तो इसको गुरूरी माँ को साथ चाहिए होता है, क्योंकि तो सब कुछ माँ ही जानते हैं हमने बारे में, और कोई नहीं जानते हैं, जो सादक गुरू जो सादना कराएंगे, गुरू ही जानते हमें क्या करना, क्या करवाना है, इसलिए वह हमें दिल भाल करेंगे. तो आपने जो मैं बोला, इसको याद रखेगा, चार्ट के अच्छी तरसे बैदिक चार्ट है हम लोगों का जो, बाद में आज जो चार्ट नहीं है गया, इसलिए में सब को एक के बाद एक किताब लिसा बना के बेजाएं, शुरू से अंतक इनको एक एक करके देखते जाए और नोट करते जाए एक खाता आप इमें बनाई उसको, सुरूत बनाईए, कौन कहा है, कौज़र, शक्तिया कहा है, प्रपंच कहा है, कहा क्या है, सब आपको मालूम परेंगे, कि साधना सहज होते हुए भी, कहीं जगा में जाके, कठिन भी हो जाता है, तभी सदा जाता है है कि सबी कर लेगा, सबी क्यों नहीं कर पाता है, सब क्यों नहीं जान पाता कि सब कुछ सब के लिए नहीं होता है, तो हम लोग काल जो जहाँ छोडए गह ते, तो मैं इतना समझते हूं काल, कुछ लोगों को तो जुरूर बहुत देर तक सपंधन रहा होगा, और किसी का शेको किसको बंदर्द भी हुआ होगा खुषकि भी होगा किसको ने होगा खुलने का किसको भाषीपन में सिस्फ हुआ सरकूप इस जेगा पे तो यह सब अच्छी बात है मतलब आपका प्रुक्या दोनों हो रहे निचे से क्र से कसल रहा कि थोड़ा बदल बदल के होता है अज इतना जल्दी नहीं बिलेंगे उसी तरह से हम लोग साधना करेंगे और साधना कि समय किसुकों कर ज्यादा कोई तकलीफ होता है वो आप अपना आग कोल सकते हो आपने को नरॉलाइज कर सकते हो जबर दस्ती नहीं करना है देखिए मैं मैं हर दिन बोलती रहती हूं हर कठीन जगह के लिए बोलती रहती हूं आप उहां पर उमत करिएगा जोर मत लगाईएगा तो जब दरद हो ज्यादा तो आख खोल दीजी या आख खुलने को मन नहीं कर रहा तो आख बंद रखी लेकिन थुरा आख को न फरफराईगे तो इनर्जी पास करेंगे तो आपको अच्छा लगने लग जाएंगे और आप जाप जो करते हैं आज भी ओही जाप कराएंगे एक जगह में लेकिन हम लोग अभी कहेंगे कि हार चक्र में हार वी जक्षर को जापती हुए निकलेंगे तो जल्दी जल्दी हम लोगों को उसे उस शक्तियों को बारे में उन जैन उसके बारे में लोगों को जादा एकस्पिमाइश होगा स्पंधन कितना किसंका होता है एक तो ने हजारो किसंका सबिस्ता सन्धन को हम याद भी नहीं रख सकते हैं जितना हमें चाहिए आम उतना याद रखेंगे, जितना हमें चाहिए तो ऐसा करता जाएंगे आगे निकलते जाएंगे तो सादने के लिए टैर हो जाएंगे ऐसे यe Om kaar करेंगे हर यe Om करेंगे, अड़र हर करेंगे मतलब 3 लाज हम लोग कूंबक करते है हर यe Om कुम्भक का तीन एक लेयर्स आईए तो उसके पाद ओमकार करेंगे जो अंदर किछने के लिए होता उसके पाद आट बार करेंगे प्रनायम करेंगे लाययोग करेंगे फिर हम लोग थुरा जाप करेंगे सहस्टार में सहस्टार का आज यह मंत्र अगर नहीं जाप कर सकते कि आज यह मंत्र मिला है इसको अब लोग बैठके फ्रेंट यहां सारँ फ्रेंच कितर आता है मुर्धा बोलता है इसको मुर्धा से मंत्र जब आते हैं मंत्र सुध्ध हो जाता है मुर्धा बोलता है लेकिन अब लोग जब भयास करते जोगे तो आएगा आणा कर न कर ना रहन को सब्सक्रा कर ना नाराहिन को ठीक से हम रहा है आती बूत लो, नारायन, वहाँ पर ना कार तो हाई नहीं, वहाँ मुर्धा में बुलने बला ना है, मतलब बला बला ना है, अरंग है, नारायन, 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 दीकि मुर्धा बूल रहा है, नारायन, ग्नानेश, ग्नानेश, हम लोग क्या बोलते हैं, अधिकतर लोग गनेश, ना नहीं है, वो अरंग है, इस तरह से मंत्र जब तक सुद्ध उच्चरन नहीं करोगे, सुद्ध तरीके से नहीं भोलोगे, तब तक वो मंत्र आपके लिए कोई काम नहीं करें, या चाहे करोड़ो बार जाब लालो, पीज डालो, जाब कर डालो, वो मंत्र आपके ये बोलेगा नहीं, मंत्रो को पईदा सुद्ध करो, एक-एक शब्दों को, एक-एक शब्दों को, हाला, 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 च, च, ये भी मुर्दा, तो सब्दों को ठीक से बोलना जुरुरी है, इसलिए आप लोगो कुछ समाए, एक-दो कलास मेरे संग बैठके, मेरे सर्मिधा म करना जुरूरी है क्योंकि जो मैं बूल रहे हैं इसमें भी मेरे गलाज का खराब है तो इससे आपको पुरी तरे सुनाई नहीं दे रहा है तो सहस्रान में जाके हम लोग अगर दादस के बाद दादस में गुरू बैठा हुआ है जो आपको इंदू डाइग्राम देखाया था एकदम तरी गुरू फूरा इसमें बैठाया ओपर सहस्रादल गंटा की तरह कमल जिसमें से रोश्नी का फुरा आ नीचे जा रहा है इतन है कितना कलर है वह आप काउंट नहीं कर सकते वह समझ नहीं सकते इतने कणो रोश्नी होनों नीचे मुलाधार तक को रोश्नी जा रहा है तो उसी रोश्नी के रीतर आप आ जाते है NICK कोहरा में आ जाके, हुआँ बैठके हम जब जब जाब करते हैं, सुद्ध जाब करते हैं, कि हम अजवार ज़ोड़ों के लिए, घजू आउव पिछली मैं कहता हैं, Deutsch मांत्र, कि थुझेमिकनु से मंट्रो मुलम गुरुपर खड़ो जब कोई नहीं धिर क्रतन मंत्र जो मंत्रो होता है गुरु से मंत्रों के होता है मुक्ष मुलम गुरुर प्रिपा, जब गुरु प्रिपा करते तो मुक्ष मिलता है यह तो मुक्ष नहीं मिलता है, मुक्ष के दाता गुरु होता है, तो आप यह जाहिए, कुछ जब मंत्र नहीं आए, कोई याद नहीं आ रहा है, तो घबराना नहीं, उस तेम आपना अपने जिदे में लगा के उसी मंत्र को जाप करोगे, वही सर्वसिद्धिदायक है, वही सभी पूरक मंत्र है, वही बाचक है, वही पूरक है, वही सब कुछ है, चाहे जोड से बोलो, चाहे अंदर उंभक में बोलो, चाहे आप मानस करो, तो उस मंत्र से वरा कोई मंत्र नह तो उसके लिए कभी हम आप हमारा सामने जब बैठोगे हम आपको और समझाएंगे लेकिन मैं कोशिश आपने तरफ सब पूरी करोंगी ताकि आप लोग चीक से सब कुछ कर सकोगे तो अब हम लोग हरियम करेंगे बैठो और आख अपने आलका बंद करो क्योंकि यह जो हम अभी साधना आपको कराएंगे इस साधना में बहुत जल्दी आ जाता है भारी पड़ जाता आदमी तो शिद्र कुंद्व से भीतर के तरफ जाने लग जाता है उचाह से अब नीचे क हो जाता है इसलिक चलिए हरियम करते हैं हरियू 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 हाली हों हाली हों आली हों ओम अरी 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 ओम प्री ओम आरियूम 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 ओम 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 अम, लम लम, लम लम, लम लम, लम आप्सिस आपार रहाट से भीक तूले कित क्या ए रहां अरियों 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 अब थुरा सांस लेने के बाद हम लोग प्रणायम शुरू करते हैं पुराना बाला करेंगे चार सुला आठ चार में लीजिए अपने मुद्रा में बैठिए अपने इस मुद्रा से आप सांस लीजिए एक, दू, तीन, चार एक, दू, तीन, चार पात, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा बाला, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ दू, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, छोदा, पंद्रा, सोला एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फिर से करिए, दूस्टा से, एक, दो, तीन, चार एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ दूबारा करिए एक, दू, तीन, चार, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, एक बारो एक, दू, तीन, चार, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, इतना ही ठीक है, सांस को शिवाड़ो, नीचे उपर कर लो, हा कर लो करने के बाद हम लोग नाए जोग में जाएंगे, नाए जोग हम लोग कल की तरह ही उपर से जाएंगे, उपर से नीचे को आएंगे उपर जाएंगे, फिर नीचे जाएंगे पिर नीचे से पिर चरेंगे, ऐसा, यू की तरह, तो मन को सेहं कर ले शांत कर ले और हास्ते हास्ते, आऊंग को बंद करो इसमें आफकोऊ के सारत हैं करो ध्यादकेशल करना के रिए आकानर। आखर में अदा करना जोर भी नहीं करना विजो चैनर्भाकर से इनकेसे बीच में अचनर्मा के अध्याय का आ कि हाँ हम लोग उपर में देख रहे है इसले सीला उपर को देखते हो यह हम लोग आश्ट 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 नीचे जाएंगे. आप समझ लिए चिकर के उपर हम बैठी है, और उसके चारो तरफ ऐसा लगने हैं, मैंने कहा था, बहुत सुंदर सुंदर, सुंगन्द महें ब्रिक्षा है, उन ब्रिक्षा में किसमें फूल है, किसमें कलिया है, किसमें कुछ और फल लगी हुई है, ठोटे बड़े, बड़ा रंग भी रंग है वहाँ पर और उसके आसपास चड़ो तरफ जो है सुगन फलों का फूलों का और डिक्षों का सारा खश्बू फैला हुआ है और आस्ता से नीचे उतार है इस टॉप में से आस्ता से नीचे को जा रहे परवत्वी से नीचे के तरफ आ रहे हैं वही ग्रीन कलर जो है कही पर जा कि मुल वूँए हैं और हरी रंग बहुत घयरी भी है कहीं और कहीं परवाट जो हुँए है और हरी से आप आस्ता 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 नीचे को जा रही है तोड़ा मतमेली, मत्टी मत्टी रंग की कुछ आ रहा है, जैसा हम लोग मत्टी ही कहते हैं, मत्टी मत्टी कुछ आ रहा है, उसमें चोटे बड़े बिक्ष में फूलों लगी हुई है, सुन्दरता है, घास लगी है, घास में सपेज सपेज फूलों से बढ़ा हुआ है, जैस वो फूल आप उनमें से नीचे को तरफ जा रहे हैं, और आप नीचे जा रहे हैं, मत्मेली आ गया, मत्ती मत्ती रंग आ गया, हरी हरी मत्ती मत्ती जा रहे हैं, नीचे के तरह आ रहे हैं, कुछ पक्षिया, कुछ सबूर रहा है, गाना गा रहा है, कुछ चुरुचते खरगो आमें आ गया उसको बराबर में आ गया वहां आप देखी परब० ज है उनकले हुई रहा है बारे चैनल करना अपरब० के उपर आके पानी का लहरे थपड़े मार रहा है जोड़े-जोड से धेव गनलबेमा держs LMPOW मार रहे है और मार मार रहे है लम थेला लिया पहला लिया, पानी के अंदर फैल रहा है, वो मत्टी जो है, वो पानी के अंदर फैल लिया है, मत्टी के साथ साथ हमारा शिरिर में सोना रहता है, धातू, तो धातू भी पानी में चला गया, और हमारा मत्टी भी चला गया, फिर भी मैं यहां बैटी हूं, मेरा अस्तित्त है और मैं उपर से नीचे के तरफ आ रही हूँ, तो हम आज्या में उत्रें, आज्या से हम ललना में जा रहे हैं, ललना में हम क्या देख रहे हैं, इसको बीचो बीचाम है, यहां से हम और नीचे को जा रहे हैं, तो नीचे को जा रहे हैं, जो जल ने मट्टी को और सोना को अपने अंदर ले लिया, वो से जल के अंदर जोर से अगनी धहक उठा है, धर-धर करके दहक रहा है, और जल जो है, लब-लब करके उबल रहा है, उसमें बड़-बड़ भोफार पटकर रहे हैं, और पानी सुकते सुकते, पानी सुक रहे हैं, और उसके साथ जो चान्दी है, आपका हमरा शरीर में, वो चान्दी भी उस आग में चला गया, पानी पीतर जो आगा रहा था, उस आग जो है धरधर करता हुआ फार नील ररा जाल रहा जैसा अगनी जल रहे है कि तप is है यह टाप में हम आप इक रहे हैं और 아ट आस्ते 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 ओबहेंगकर अगनी का प्रवेष होता है, तो उपर से देखिये काले-बादल के तरह मेग chapters청 पवन नीची के तरह सही के तरह आँख要 vedere, ऐंकश के तरह से राखेड़ा नाजड़ें वाईू आक्जद है, इंग पवन होगी वायू आकर आकर यह तरह लेक पीछे जा रहे हैं और साथ साथ अगने में जो हमारा श्रीर में ताबा होता है ताबे जो धातू होता वो भी पिखल पिखल के वो अगनी में चला जा रहा है अगनी को वायू लेके जा रहा है हम वायू को पीछे पीछे दोर की जा रहे हैं उनके पीछे पीछे और वो एक च न उसमें प्रिक्षाग्रिया में, यहां प्रयाक्तिर्थमे छोड़ता है, यहां मूल पे आ गिया है, और पवण पहल गया चरो तरब, और हम लोग अपने शिशनमाद नारी के उपर, प्रम्व नारी के उपर आके पड़े, प्रम्व नारी जो सदातन सत्य होता है, जो आनद में होता है उसके उपर हम बैठे हैं आके ऑग इस नारी के मंगदम से हम लोग के टेनल पर जा रहा है दिखिए चारो टिरस से उसके रंग कितना सुंदर है तो ग्रे कोड़ भी है ऊस में ग्रे के सब नीला भी है me और येलो के साथ ओरिंज ये ओपर में लाल है। इस लिखे रंग का उछे रंग है। अब हम लोग उस टेंदल पर गुछते। हम लोग आगे कोछ जा रहे हैं। आगे को पॉद्अ करूता है हुआ है, स्वाधिष्टर्ण में पुहँचे हैं। स्वादिष्ठन में पहुंचके, हम लोग मुलाधार में जब थे, तो मुलाधार में नील और लाल सब कुछ थे आपने देखा होगा, आउसे जब स्वादिष्ठन में पहुंचे हैं, स्वादिष्ठन से हम उहां पर जाएंगे, हम भगवान विष्णु को प्रनाम करेंगे, मुलाधार में हम लोगों ने भगवान इंद्र, गनपती, बगला मुर्खी को तिनों को प्रनाम किया, हुजोंगी माता जो सर्पेन पावार है हम लोगों का अंदर, वो जो अम्रित कलशको पर दंदी मार के बैटा हुआ, उनको नमस्कार किया, अब आस्ते आस्ते हम लोग दाएं तरफ से सकल गिये ते दाएं तरफ से गुमता हुआ, हिलिक्स की तरह हम सौधिष्टर में प्रविश्च कर रहे हैं, सौधिष्टर में देखिए बगवान बिश्णू, लेक्ष्मी के साथ आनन्द गुर्बक बैटे हुए हैं, हम उनको उ लेकि फिरोजी रंग अगये हैं, इकड़ी कितना सुन्दर जलजला आता हैं छकि फिरोजी रंग हैं, लेकिन उसमें ताफ है जास गैस काःग जलने के बाद जिसा मिला वरनका होता है, उसको तेज कितना बार तक गर्माई आते हैं, तो देखिए कितनी गर्माई हैं, हाह जहां गर्माई है तो वहां उमस भी है, जहां गर्मी होगा, वहां उमस होगा, तो वहां पर डैम भी होगा, तो ठंडग भी होगा, आप हम लोग उसके अंदर गया, जब हम मनेपूर में पहुंचे हुआ रुद्र, अपने शक्ति दाकी ने शक्ति के साथ आज बैठा हुआ ह और भगवान रुद्र को हमने उनको टाकिने शक्ति शहीत प्रणाम करना है और प्रणाम करने के बाद आस्ते आस्ते हम लोग जा रहे हैं कहाँ अनहात में अनहात में हम जब पहुचे देखे मारा रुद्र अपने शक्ति अनि पार्वति अरपडवति गौर्जा रुद्र द अगमान को प्रणाम करते हुए, फिर हम दाय तरफ घुमें और हेले किसी तरह घुमता हुआ, एक दम से उपर को तरफ जा रहे हैं, उपर में आस्ते आस्ते चरते चरते हम लोग आया, यहां पर हम गले के ज़ित कंट के पास आया, विशुद्य चक्र में आया, विशुद्य कर के देखें, यहां पर नेले रंग का आना आकाशी रंग, जो आकाष होता है, उस समंदिर के ज़नग है, वही रंग यहां पर तो आस्ते आस्ते सुछात और भी रंग है, अम उसमें से हलिक्स की तरह निकालके, पर चोटा जो जगा है, जहां पर मैंने आप लोगो कहा, जीवा को उल्टा कर लीजिए और उपर के तरब जीवा करिए, तो वहाँ आपको ललना चक्र में लेंगे, ललना मही मां सब उहां बैठी है, सुरस दल की, सुरस ही आए हो, सुरस ही सर्व मंगल मही, सर्व कामना मही, सब इच्छा देने वाली वहाँ पर शक चक्र में चक्र खाता हुआ, हम लोग बढ़ना को उपर सजाते हुए, हम उपर को आ रहे हैं, उपर को आएं, तो हम आज्या में पहुंच गया, आज्या में अब हम लोग हरो गोजी दुशी पार्पतिक साथ अर्दनारी सर्व के रूप में खड़ी है, बैठा नहीं है, ख अज्या में परनाम करते हैं, उनसे आगे जाने का रास्ता का अज्या लेते हैं कि, हे आशुतर्ष भगवान, अब हमें आगे चलने का गुरुचरन तक जाने का रास्ता दीजी, देखिए, शीव और पार्पृतिक बीच ओ बीच एक शिश्मा जोसमें ब्रमन आरी जो जा अंदर के तरब हम उसमें प्रविश कर रहें, ये टैनल के बाभी तो होता है, चोटा होता है और नेरो होता है, हम उसके रंदर प्रविश करते हैं, आस्ते आस्ते खसक रहे हैं, नीला रंग आया, पहला काला रंग आया, काला के बाद देखिए चलते जा रहें, नीला आता है दोधस में गुरू पदमाशन में गयना मुद्रा लगाए अपने आख को बंच करके महानंद पूर्वक सहसार कर नीचे बैट के साधनामे रत है ये दक्षिमूर्थी गुरू है सर्व कार्यक में सित्री देने वाले गुरू है इनको हम प्रणाम करते हैं और करके हम लोग की तरफ जाना है गुरू से अगलिया और हम लोग सहस्रार की तरफ उपर जारा है जहां से बहुत रंग हजारों रंग जिसका आप बननन नहीं कर सकते हैं जैसा बहुत महंगा कटक और कशीशा होता है जैसा उसके अंदर से जो रोश्नी हीरे के अंदर जब भाहर को आता है वैसी शर्षार पद्लों के अंदर से घूत रंग हजारों रंग उसमें आप प्रविश करके अपने जो टारिके दो चिदर दिखरा आप लोगो उसमें एक चिदर से आप अंदर जाने कोशिश करिए वो एक शिदर आपको पड़ को लेके आते आस्ते आस जाके बैठे हैं आप यहा बैठे बढवासनल लगाओये ऐसfy अपने मंसे निक्या पचारे है और आप आग बंद करके और हम हम्हा मुध्रा ओर और हात को जोड़ करें प्रात्ना के तरह और उसको खोड़ दिज्ये एसा करके मां मुध्रा लगाए और लगा आप वहां पर बैठके खाले हम शम जाब कर सकते हैं अथा आप आपको जो मंत्र हम ने दियाम दिक्चा में उस मंत्र को जाब करिए और बैठके शान्त होके पाँच मिनिट कम से कम आप जाब करिए और अपने निर्भय होके शरीर को छोड़ दीजे और आप जाब शुरू करिए और जाब क इनाकन दर करोखने कि रग के साथ साथ शरीर के अंदर हरकत होगा, क्योंकि इस वने आपको स्वादिस्टन में आपका हरकत होगा, मुलादार में होगाudhishtər में होगा, पाने networks means ये पांच जगह में हर्कत होगा, स्पंदन होगा, और अजीब सा लगने लगेगा, उगला सुक रहा होगा, पाने पिने को मन कर रहा होगा, और अच्छा लगेगा थोड़ा, सुखा सुखा थोड़ा लगता है और आप अराम से आप जाप करिए, बाच में ठालेगा. कर रहा होगा होगा है, तो अराम से अरशे लगेगा, प्रमार सुखा लगजए लगेगा टेशा है, आप जगछता हुआ होगा है! कि प्रप्रेजर कर दो खुआ है झाल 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 झाल